बार बार देखो इस हफ़तेर रिलीज होने वाली है फिल्म की कहानी को लेके ओडियन्स के दिमाग में कई सवाल थे जैसे कि क्या ये एक टाइम ट्रैवल फिल्म है जैसे हॉलिवुड में आई थी फिल्म बाक टू दी फ्यूचर या फिर जैसे हमारी देशी टाइम ट्रैवल फिल्म आक्शन रिपले थी तो इन सवालों का जवाब देने का स्टाइलिश तरीका ढूंडा ग्लामरस डिरेक्टर करन जोहर ने और फिल्म के प्रोडूसर्स, डिरेक्टर्स और लीड अक्टर्स के साथ की एक round table meeting इस round table meeting को social network पर आसानी से देखा जा सकता है इसमें फिल्म से जुड़े कई सारे सवाल करन ने पूछे पूरी टीम से और उनी में से एक सवाल था नित्या महरा से कि क्या ये फिल्म एक time travel based film है तो नित्या सेड नो इस नॉट इस फिल्म की थीम में time है, life है, love ही है लेकिन ये फिल्म time travel love story नहीं है तब वरान अक्तर में बताया कि इस फिल्म में ये lovely couple अपने relationship का future देख सकता है तो ये दोनो future देखते हैं और अपने present में कुछ चीज़ें बदलना चाहते हैं ताकि future और better हो सके काश ये option सब के पास होता